तो जय हिंद, नमस्कार प्यारे साथियों। हमेशा कहता हूं कि सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, कि सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, मंजिल पे जाने के लिए पढ़ना जरूरी है। तो जी हाँ दोस्तों, और आप सब लोगों के लिए एक बेहतरीन न्यूज, जो टीचिंग एग्जाम की तैयारी करते हैं, जो 2nd grade की तैयारी करते हैं, और उनके लिए पिटारा खुल चुका है, खुल चुका है, खुल चुका है। आइएगा प्यारे साथियों, इक्कीस सौ उनतीस पदों के ऊपर कल ही हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने बात करी थी नब्बे हजार भर्तियों का जो पिटारा है उसमें से 2nd grade वरिष्ठ अध्यापक जो है उनकी इक्कीस सौ उनतीस पद जो है वो छह विषय के पद है। तो इसकी जो विज्ञप्ति जो है वो आज अभी अभी थोड़ी देर पहले जारी कर दी गई। उसके ऊपर हम थोड़ी सी बात, छोटी सी बात करूंगा और तमाम जो विश्लेषण है वो हम बाद में करेंगे, लेकिन पहले जो है हम आज की इस वीडियो में, ठीक है, आपको ध्यान में रखना क्या हम पढ़ देखने वाले हैं। तो देखिएगा साथियों, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे और ये ग्यारह बारह दो हज़ार चौबीस आज का ही ये नोटिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा होगा। ये राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर, यानी कि यहाँ पर आपको ध्यान में रखना सीनियर टीचर स्कूल जो विभाग आपका है, सेकेंडरी एजुकेशन विभाग जो है, यानी कि आपकी स्कूल जो शिक्षा है उसमें आपकी आई है। ध्यान में रखना ये आपका संस्कृत डिपार्टमेंट का नहीं है, संस्कृत डिपार्टमेंट वाला तो सत्ताईस अट्ठाईस को पेपर है। आयोग द्वारा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के लिए राजस्थान शिक्षा सेवा नियम इक्कीस अनुसूचित जाति हेतु राजस्थान अनुसूचित क्षेत्र अधीनस्थ लिपिक वर्गीय और चतुर्थ श्रेणी सेवा भर्ती एवं सेवा की अन्य शर्तें नियम दो हज़ार चौदह के अंतर्गत वरिष्ठ अध्यापक सीनियर टीचर के आठ विषयों के कुल इक्कीस सौ उनतीस पदों पर विज्ञप्ति जारी की। कल यहाँ पर छह पद सब्जेक्ट बताए जा रहे थे, लेकिन अब आठ पद जो सब्जेक्ट है उनके ऊपर भर्ती हुई है, आपको ध्यान में रख लेना। तो कौन कौन से विषय, सबसे पहले अपना वाला विषय हिंदी की बात करेंगे। हिंदी में आपके दो सौ तिहत्तर पद है, ध्यान में रख लेना। और आपके ये टी, नॉन टीएसपी के पद होंगे, इधर आपके लिए टीएसपी के पद होंगे। टोटल जो पद होंगे वो प्यारे साथियों आपके दो सौ अट्ठासी पद है। और इसके लिए आपको ग्रामर कहीं से खरीदने की जरूरत नहीं है, तैयार पड़ी इस यूट्यूब चैनल पर आज पढ़ सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ में शिक्षण विधि आज ही पढ़ सकते हो, तैयार पड़ी है, फ्री में पड़ी है, फ्री में पड़ी है, ठीक है, ध्यान में रख लेना। अंग्रेजी विषय वालों के लिए दो सौ बयालीस नॉन टीएसपी, पिचासी टीएसपी, ये अच्छे खासे पद है, तीन सौ सत्ताईस पद यहाँ पे आए हैं। उसके बाद में मैथमेटिक्स 2nd grade में अच्छे खासे पद है। सबसे ज्यादा पदों की बात यहाँ पर करी जाए तो आपके पांच सौ उनचालीस नॉन टीएसपी, एक सौ पचपन टीएसपी हैं और छह सौ चौरानवे पद है भाई साहब, छह सौ चौरानवे मैथमेटिक्स वालों के भैया बिरले लोग होते हैं, उनका तो पवारा पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। गणित की बात करेंगे, विज्ञान की बात करेंगे तो दो सौ इक्यासी पद हैं।
और नवासी एटी नाइन जो पद है वो आपके टीएसपी में 350 पद हो जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। और एसएसटी वालों के लिए थोड़ा सा मामला गड़बड़ है भाई, कम है पद, क्योंकि हिंदी वाले अंग्रेजी वाले ये भी इसके अंदर, ठीक है, फांसे लड़ाते हैं। कहने का मतलब ये सीधी सी बात सर, इसके 70 ही पद है भाई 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 भाई, ठीक है। और उसके बाद में 18 सीट टीएसपी की है और टोटल 88 पद है, तो इनकी जो पोस्ट है वो भाई कम है। ये निराश मत होना, पोस्ट एक ही बहुत होती है, लेकिन यहाँ पर तो आपके लिए पोस्टें आई है। सर अगला जो पद आपका है सर, संस्कृत विषयों की बात करें तो दो सौ छिहत्तर, ये पद बहुत है, ये मैक्सिमम पद है, ठीक है। यहाँ पर 33 जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, 33 पदों की बात करें टीएसपी, और 309 पद आपके आ चुके हैं। और उसके बाद में पंजाबी में 64 पद, ये भी अच्छे खासे पद हैं। और उर्दू के भाई साहब राजस्थान में 2 पद हैं और टीएसपी में आपके 7 पद हैं, टोटल 9 पदों की बात हम करेंगे। और अब यहां पर अगर बात करी जाए टोटल जो आपके नॉन टीएसपी में 8 सब्जेक्ट के जो पद हैं वो आपके 1727 पद आपके हैं। और अगर टीएसपी की अगर मैं बात करूंगा तो आपके 402 पद मिलाकर 2129 पदों पर जो विज्ञप्ति है वो जारी कर दी गई है। आगे हम बढ़ते हैं, बाकी जानकारी आप सब जानते होंगे। इसके जो फॉर्म वगैरह जो है वो आपकी अधिसूचना और ये सारी चीजें दी गई, ये आपको इतनी ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर देखो शैक्षणिक योग्यता के बारे में आपको ध्यान में रखना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हिंदी, अंग्रेजी, गणित, संस्कृत, उर्दू, पंजाबी विषयों के लिए क्या भैया graduate of equivalence examination recognised by the UGC, ठीक है, यानी कि बीए कंप्लीट होनी चाहिए। ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में भी आपके पास में ये सब्जेक्ट होना चाहिए। सीधी सी बात, डिग्री में आपका ये सब्जेक्ट होना चाहिए। फिर उसके बाद में degree of diploma in education, यानी कि सीधा बीएड जो है वो आपका यहाँ पे होना चाहिए एनसीटी के तहत। तो सीधी सी बात, ये जो सब्जेक्ट है वो आपके किस में होने चाहिए, ये देखो ये सारे बीए वाले बच्चे हैं, उनमें अगर बात करेंगे और प्लस में आपका बीएड जो है वो आपका होना चाहिए। सीधे से शब्दों में अगर कहूं, बच्चा पूछे गुरुजी मैं एलिजिबल हूं क्या, एलिजिबल हूं क्या, अगर आपकी बीएड सेकंड ईयर हो और आपकी बीए तो है ही, तो आप भर सकते हो फॉर्म, ठीक है। साइंस वालों के लिए सेम है कि वो साइंस से किया हो और उसके बाद में भाई साहब ये सब्जेक्ट अलग लगा, उसके बाद में उनका भी क्या होना चाहिए, बीएड जो है वो आपका यहाँ पे होना चाहिए। सामाजिक के लिए भी ये सेम कंडीशन रहने वाली है, ये सारों की सेम कंडीशन है। आप डिग्री में आपके पास में सब्जेक्ट होना चाहिए। यहाँ पर देखो इनके पास में बीएससी होगी और इनके पास में भी भैया बीए प्लस में आपका क्या होगा, आपके लिए यहाँ पे ये सब्जेक्ट बनने वाले हैं, ठीक है। ये शैक्षिक योग्यता, शैक्षणिक योग्यता आपके पास में है तो ही आपको फॉर्म भरना है, आपको ध्यान में रख लेना। आगे हम बात करते हैं साथियों कि सर इसमें शैक्षणिक अर्हता के अंतिम वर्ष की परीक्षा सम्मिलित हो चुका है या सम्मिलित हो रहा है, यानी सेकंड बीएड जो आपकी सेकंड ईयर चल रही है उसमें भी आप फॉर्म भर सकते हो, ऐसा इन्होंने यहाँ पे कहा है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में इन्होंने यह कहा है कि सैलरी कितनी रहती है। देखो प्री मैट्रिक यानी कि जो आपका लेवल ग्रेड जो पे जो सेकंड है बयालीस सौ का ग्रेड पे लगेगा, अच्छा खासा है, ठीक है। राज्य सरकार में नियमानुसार परिवीक्षा काल के नियत मासिक वेतन फिक्स पे दे होगा, यानी जब आप दो साल के हो जाओगे उसके बाद में आपका मासिक वेतन जो है वो आपका फुल होगा। उससे पहले जो भी उसके बाद में कटौतियां वगैरह वो आपकी होती रहेगी, ये आपके सामने यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद में अपने बात करते हैं प्यारे साथियों, देखो आयु सीमा की बात अगर करी जाए तो यहाँ पर देखो सर, आयु सीमा की अगर बात करी जाए तो क्या है इसकी, तो एक एक दो हजार छब्बीस न्यूनतम अठारह वर्ष, अधिकतम चालीस वर्ष, छब्बीस को आयु काउंट करी जाएगी, छब्बीस को आयु काउंट करी जाएगी, पच्चीस नहीं है भाई, यहाँ पे छब्बीस दिया हुआ है, ठीक है। उक्त पदों द्वारा दो हज़ार बाईस में विज्ञप्ति किए गए तहत आयु की गणना के आधार पर दो हज़ार तेईस रखा गया था। तत्पश्चात पदों हेतु कोई विज्ञापन जारी नहीं किया। देखो छूट मिली है भाई, दो बीच में जो है वो वैकेंसी आई नहीं तो आपको पच्चीस की बजाय एक साल की आपको छूट प्रदान कर दी गई है। अतः जो दो सौ दो हजार छब्बीस में अधिक आयु के होते हैं तो उनके नियमों में विधित प्रावधान अधिकतम है, आयु सीमा वर्ष दो वर्ष अतिरिक्त छूट दे होगी। तो देखो भाई साहब यहाँ पे छूट भी आपको यहाँ पे दी जा रही है। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं तो ये आपको ध्यान में रख लेना। और विभिन्न वर्गों के लिए जो छूट आपकी मिलती है, ये पांच वर्ष की छूट जो आपके लिए किसको है, ये जो आपकी पांच वर्ष की जो छूट है वो आपके एस सी एस टी वाले जो पिछड़ा वर्ग के, जो कमजोर वर्ग के जो पुरुष है, ठीक है, एस सी एस टी और जो आपके कमजोर वर्ग के जो है उनको पांच सालों की है। उसके बाद में दस वर्ष जो महिलाएं जो है, ठीक है, सारी जो महिलाएं हैं उनको आपकी छूट मिलती है। अन्य पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर महिला आपके वो वाली जो है, ठीक है, उनको आपकी छूट मिलती है। और वुमेन्स ऑफ कैंडिडेट जो जनरल की जो वुमेन है, जनरल की वुमेन उसको पांच वर्षों की छूट आपकी मिलती है। और इसके बाद में आपका विधवा और विच्छिन्न जो परित्यक्ता जो है, जिनका विवाह विच्छेद हो चुका है, उनकी अधिकतम आयु की कोई सीमा नहीं है, वो कभी भी एग्जाम दे सकते हैं, बूढ़ी होगी तो भी दे सकता भाई साहब, ठीक है, बुरा मत मानना, ऐसा इसमें कहा गया है, ठीक है। उसके बाद में आयु सीमा कैदी का दी है आपको छोड़ दो, बस ये आपकी चीज नहीं है। उसके बाद में आपका चालीस वर्ष वाला मामला हो गया, ये आपका हो गया, ये वाला हो गया। चयन प्रक्रिया आपकी क्या रहती है, ये आपका इंपॉर्टेंट चीज फैक्टर है कि सर इसकी चयन प्रक्रिया वो आपकी क्या होती है। चयन प्रक्रिया की अगर बात करें तो अभ्यर्थी का चयन प्रतियोगी परीक्षाओं के माध्यम से किया जाएगा और आवश्यकता पड़ने पर आयोग द्वारा उत्तर पत्रक, पत्रक या पुस्तिका के मूल्यांकन में स्केलिंग और नोडल नॉर्मलाइजेशन सामान्यीकरण पद्धति को अपनाया जा सकेगा। नॉर्मलाइजेशन हो सकता है भाई। और नियम अट्ठाईस के अनुसार आयोग द्वारा उपयुक्त पाए गए अभ्यर्थियों के नाम राज्य सरकार नियुक्ति ये करेगा भाई, ठीक है। परीक्षा का स्थान और माह, परीक्षा का स्थान और ये बाद में सूचित कर दिया जाएगा। परीक्षा की योजना और पाठ्यक्रम आपको यहाँ पे दिया गया सर, ठीक है। ये आपको है आवेदन की तिथि कब फॉर्म भरोगे, अट्ठाईस बारह से लेकर अट्ठाईस बारह से लेकर चौबीस एक लगभग जो है आपका जो यहाँ पर लगभग एक महीने का जो टाइम है वो आपको दिया गया है। आवेदन प्रक्रिया उक्त पदों पर जो आवेदन प्रक्रिया वो आपकी यहाँ पे की जाएगी, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। ये आवेदन प्रक्रिया, ये पूरा ये जो है इसमें आपको कोई भी चीज़ जो है, ठीक है, यहाँ पर और ये शुल्क वगैरह ओटीआर वाला है ये मामला। ओटीआर अगर आपने बना रखा है तो आपका शुल्क अभी लगने वाला है नहीं। ओटीआर अगर आपका नहीं बना हुआ है तो देखो ओटीआर लागू किए जाने के कारण ऑनलाइन आवेदन अभ्यर्थी के नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि, लिंग स्तर पर कोई संशोधन नहीं, संभव नहीं है। ओटीआर अगर हो रखा है तो आपका कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है। संशोधन कराना तो पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। उसके बाद में आपको ध्यान में रखना, एक बार या योजना शुल्क आपका पंजीयन शुल्क होता है जो आपका बारी बारी नहीं लगता है, क्योंकि यह बारी बारी से फॉर्म भर रहे हो तो ये शुल्क नहीं लगेगा। जिनको पता नहीं है ये ओटीआर वगैरह क्या है भाई, तो ध्यान में रखना, ओटीआर अगर आपको नहीं पता है तो इन नंबरों के ऊपर आप मैसेज आप कर सकते हो, आपको ध्यान में रख लेना है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे प्यारे साथियों, और आप सबको ध्यान में रख लेना, जैसा कि मान लो आपके सामने यहाँ पर पेपर वन और पेपर टू की जो स्कीम है वो आपको ध्यान में रखना। पेपर वन का जो मामला है वो आपको पता है सर, 200 मार्क्स आपके 100 नंबर, आपके 100 क्वेश्चन आते हैं, इंटू दो आपके होते हैं, यानी कि 200 आपके यहाँ पर रहते हैं नंबर। उसके बाद में आपके 100 क्वेश्चन आते हैं और आपका जनरल, आपके इनके बारे में अपने बाद में बात करेंगे। नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पे होती है, सिलेबस वगैरह क्या रहेगा उसके बारे में बाद में बात करेंगे। आगे हम बढ़ते हैं। पेपर सेकंड जो आपका सब्जेक्ट वाला जो मामला होता है उसके बारे में हम बात करेंगे, सभी सब्जेक्ट्स की बात करेंगे। तो इसमें 150 क्वेश्चन आते हैं, प्रत्येक दो नंबर का होता है, तो 300 नंबर का मामला ये आपका हो जाता है, ठीक है। 300 प्लस 200 500 नंबर का पेपर बनता है, 150 क्वेश्चन आपके होते हैं और 150 मिनट आपके होते हैं और वन बटा थर्ड जो है वो नेगेटिव मार्किंग जो है वो आपकी करी जाती है, डिडक्ट कर दिए जाते हैं, ठीक है। ये आप सबको अच्छी तरीके से पता होगा, ठीक है। ये जो आपको पढ़ लेना चाहिए, ये पढ़ने के लिए आपको क्या कर लेना होगा सर, टेलीग्राम जो है वो आपको ज्वाइन कर लेना होगा। इसके ऊपर मैं ये विज्ञप्ति डालने वाला हूँ, टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, SURAJ SIR Rawat सर करके आपका ये टेलीग्राम है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में सारी चीजें आप पढ़ सकते हो। उसके बाद में आपका ये पूरा जो ऑनलाइन डाटा वगैरह है आपको यहाँ पे है सर। इसका अभी जो सिलेबस जो है वो आपका यहाँ पे जारी नहीं किया गया, सिलेबस जैसे आएगा मैं सिलेबस के ऊपर क्या करूंगा, डिस्कस करूंगा और इसमें मैं आपको बताऊंगा सर हिंदी विषय और हिंदी के साथ साथ में जो आपके आठ महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है उनका सब्जेक्ट जो है वो आपका जो सिलेबस जो है वो आपका क्या रहने वाला है उसके ऊपर हम बहुत ही अच्छे तरीके से और अच्छे तरीके से मैं आप सबको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिएगा, ये था आपका छोटा सा नोटिफिकेशन आया था, मैंने सोचा आपको भी इंफॉर्मेशन दे दी जाए। हिंदी वाले विद्यार्थियों के लिए मैं आपको बता दूंगा, हिंदी के जो मेरे अनुज भ्राता श्री जो भी हैं, बहनें और भाई जो है, हिंदी के लिए ग्रामर जो है वो आपके लिए ऑलरेडी इस यूट्यूब चैनल पर फ्री पड़ी है, ठीक है। पढ़ के देख लेना। फ्री का मतलब ये नहीं समझ लेना कि कंटेंट बेकार है, ठीक है। जो पेड कोर्स बेचेंगे उससे कहीं बेहतर होगा, आप जाके देख लेना और पेपर 2022 का उठाना, फिर उसमें से चेक करना, एक टॉपिक देख लेना कि ये पढ़ाया गया और उसमें आया या नहीं आया, पता चल जाएगा, ठीक है। टीचिंग मेथड गुरुजी कहाँ से करें, तो टीचिंग मेथड के लिए भी हमने क्या करी है भैया, उपाय कर दिया है। टीचिंग मेथड भी आपके लिए फ्री कंटेंट आपका लगभग जो है वो 70% हो चुका है 2nd grade वालों के लिए। वो आपका इसी यूट्यूब चैनल पर क्लासेस अभी लाइव आती है, थोड़े दिन बाद में ये रिकॉर्ड हो जाएगा। बाद में भैया कुछ दिन बाद में उसको मैं पेड कोर्स में कन्वर्ट कर दूंगा, इस टीचिंग मेथड को बाद में पेड कोर्स में करूंगा। अभी आप एक महीने के लिए पढ़ सकते हो रेट से पहले पहले, ठीक है। तो ये था आज का छोटा सा नोटिफिकेशन आप सबके लिए। और भी कोई क्वेरीज आपकी रहती है तो आप बिल्कुल आप कमेंट करिएगा, आपको मैं बताने वाला हूं अच्छी तरीके से। मैं सिलेबस के ऊपर डिस्कशन भी दोबारा यहाँ पे करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.